आप देख रहे हैं AWAAZ INDIA TV. इस वक्त हमारे साथ बोधिसत्व डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर इनके परपोते Rajratna Ambedkar जी हैं। Rajratna Ambedkar जी एक ऐसी शख्सियत है जो देश भर में धम्म के प्रचार के लिए, बाबा साहब के इस मिशन को आगे ले जाने के लिए, देश की धर्मनिरपेक्षता बरकरार रखने के लिए और संवैधानिक मूल्यों को जीवित रखने के लिए काम कर रहे हैं। राजरत्न जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you, thank you.
ये कहा जाता है कि जिस देश में हम रह रहे हैं वो धर्मनिरपेक्ष देश है, वो संवैधानिक देश है। यहाँ का पीएम जो है जब विदेशों में जाता है या यहाँ का कोई भी एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर रहे या फिर कोई एम्बेसडर रहे या कोई बिजनेस समिट को जाए तो इस भारत की टेरिटरी से बाहर जाता है तो वो कहता है कि I am coming from land of Buddha.
Yes.
और जैसे ही वापस आ जाते हैं तो श्री राम का नारा लगना शुरू हो जाता है, एकदम धर्मांध हो जाता है।
जी। जी।
ये इस पे, इसके पीछे आपको क्या लगता है, क्या मंशा है इस सरकार की या सरकार के जो नुमाइंदे हैं उनकी?
सबसे पहले तो आवाज़ इंडिया के सभी दर्शकों को जय भीम, नमो बुद्धाय। बहुत अच्छी बात आपने आज यहाँ कही है। इंडिया का जो इमेज है वर्ल्ड के सामने कि एक लार्जेस्ट डेमोक्रेसी के तौर पर देखा जाता है, इस देश को देखा जाता है।
जी।
इस देश का प्रधानमंत्री हो या इस देश के जो बड़े-बड़े बिजनेस, अ, फैमिलीज है, उनके भी बेटी बहुएं जब बाहर जाती है तो उनको ये कबूल ही करना पड़ता है कि भारत ये बुद्ध का देश है और एक बहुत रिस्पेक्टफुल भारत को देखा जाता है कि this is the land of Buddha.
जी।
यहाँ बुद्धा को, अ, बुद्धत्व प्राप्त हुआ है, महानिर्वाण उनका भारत में ही हुआ है।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो एक, एक, अ, बहुत रिस्पेक्टफुल नजर से भारत को देखा जाता है, इंडिया को देखा जाता है। और मुझे लगता है इसी बात का ये लोग फायदा उठाते हैं। इमोशनल ये लोग जब जाते हैं, भारत का प्रधानमंत्री जाता है, बुद्ध की मूर्तियां दे रहा है।
जी।
आप देखो फ्रांस से जब उनके प्रेसिडेंट आते हैं तो उत्तर प्रदेश का सीएम वो, अ, उनको भी बुद्ध की, अ, मूर्ति भेंट देता है।
सीएम।
भारत के बाहर ये लोग अपने आप को बुद्धिस्ट कल्चर के या बुद्धिस्ट नेशन के लोग बताते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं। इतना ही नहीं, मेरी 2018 की यूनाइटेड नेशन की कॉन्फ्रेंस थी और उस यूनाइटेड नेशंस के कॉन्फ्रेंस में यूएनडीवी कहते हैं, United Nation Day of Vesak, उस कॉन्फ्रेंस में बुद्धिज्म के ऊपर बात रखने के लिए वेंकैया नायडू इंडिया के यानी वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, ये वहां पर आकर कि मैं बुद्धिस्ट कंट्री से आया हूं, ये बात वहां पर कह रहे थे।
जी। जी।
तो ये इन लोगों का मुझे लगता है कि ये दोगलापन है कि भारत के बाहर ये अपने आप को बुद्धिस्ट कहलवाते हैं और भारत में आते ही ये हिंदू धर्म का चोला पहनकर ये इनके, अ, लोगों के सामने जाकर वोट्स के लिए, ना तो इनको हिंदुओं से कोई लेना देना है, ना तो इनको बौद्धों से कोई लेना देना है, ये सिर्फ बुद्धिस्ट फंड्स के लिए और यहाँ पर हिंदू वोट्स के लिए ये अपने आप को इस तरह से ढालने का कोशिश कर रहे हैं।
हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल। जैसे हमने देखा कि अ, पिछले महीने एक बड़ा ड्रामा देश में हुआ, एक बड़ा प्रोपेगेंडा हुआ और एक पत्थर की मूर्ति, उसमें प्राण प्रतिष्ठा की गई, उसमें ऐसे कहा गया कि अब ये मूर्ति तो बस उसके भाव बदल गए। इतना बड़ा ड्रामा होने के बाद जब हम उस मूर्ति को देखते हैं, मूर्तिकार ने जो मूर्ति बनाया, उसमें सारे अवतारों को लिया गया, उसमें एक अवतार बुद्ध का दिखाया गया है एक साइड में। वो मूर्ति वैसे तो बुद्ध की मूर्ति जैसे भी बनाने की कोशिश की गई एक, दूसरा वहाँ बुद्ध का एक, बाबा साहब ने बाईस प्रतिज्ञा में कहा कि मैं रामकृष्ण इन्हें भगवान नहीं मानूँगा।
जी।
दूसरा बाबा साहब ये कहते हैं कि बुद्ध ये विष्णु का अवतार है, इसे मैं अपप्रचार मानता हूँ। लेकिन इन दोनों बातों को ध्यान में रखते न रखते हुए उस मूर्तिकार, आपको क्या लगता है इसके पीछे की मंशा क्या है, इसके पीछे का षड्यंत्र क्या है? क्या भविष्य में बुद्ध को राम का अवतार या राम को बुद्ध का अवतार ये करके जो समरसता का मिशन चल रहा है आरएसएस का, क्या उसको लगाने की कोशिश कर रहे हैं?
देखिए, बाबा साहब ने एक बहुत अच्छा कोटेशन या बाबा साहब ने एक बहुत अच्छा सेंटेंस बताया कि history of India is nothing but moral conflict between Buddhism and Brahmanism.
Yes.
Bharat का इतिहास दूसरा तीसरा कुछ नहीं है, केवल बुद्धिज्म और ब्राह्मणी धर्म में ये नैतिकता की लड़ाई है। जब ब्राह्मण या ब्राह्मणिज्म बुद्धिज्म को नैतिकता से खत्म नहीं कर सकता तो वो उसे अपना लेता है और वो अपना कर ये बताने की कोशिश कर रहा है कि बुद्ध तो हमारे ही अवतार है, बुद्ध ने तो हमारे ही धर्म का प्रचार किया है, बुद्ध ने तो हमारे ही शांति मार्ग का प्रचार किया है, ऐसा ब्राह्मण बताने की कोशिश कर रहा है।
हम्म। हम्म हम्म।
और इसलिए बाबा साहब ने इस बात को पहचाना और बाबा साहब ने 22 प्रतिज्ञा में ये कहा कि तथागत बुद्ध ये विष्णु के अवतार है, ये मैं झूठा और पागलपन का प्रचार मानता हूं। हमारे कोई भी जो अंबेडकराइट्स लोग हैं ये कभी भी बुद्ध को विष्णु का अवतार कभी नहीं मानेंगे।
हम्म। कभी नहीं मानेंगे।
लेकिन ये विश्व को बताने के लिए कि बुद्ध भी हमारे ही एक सेक्ट के प्रचारक है, तो वो ये इन लोगों की एक कहीं ना कहीं ये कोशिश चल रही है कि बुद्ध को अपनाए। ये केवल बुद्ध को नहीं, अब बाबा साहब को भी अपनाना पड़ेगा इनको, क्योंकि बाबा साहब के बिना इन लोगों की पॉलिटिक्स चल नहीं सकती। तो अब जैसे एक रामानंद कोविंद जी ने एक बुक का इनॉग्रेशन किया था, बुक का नाम था अंबेडकर एंड मोदी।
जी। हम्म हम्म हम्म।
तो अब ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि मोदी जो काम कर रहा है ये बाबा साहब के ही विजन को पूरा करने का काम कर रहा है। ये केवल बुद्ध के साथ छेड़खानी नहीं हो रही, अब तो बाबा साहब अंबेडकर जी के साथ भी, उनके हिस्ट्री के साथ भी, उनके मूवमेंट के साथ भी छेड़खानी करने का काम बीजेपी आरएसएस करेगी।
बिल्कुल।
इसलिए हमें आने वाले समय में सतर्क रहना है। ना तो हमारे लिए तो आज भी ये जिसकी प्राण प्रतिष्ठा की बात कर रहे हैं, जिनके उद्घाटन की बात कर रहे हैं, हमारे लिए तो ये आज भी काल्पनिक है।
हम्म।
हमारे लिए इनका कोई अस्तित्व हमारे जीवन में नहीं है।
हम्म हम्म।
बल्कि हम तो ये कहते हैं कि आज जिस तरह से मैं नागपुर में यहाँ घूम रहा हूं, बड़े-बड़े बाण लेकर उसको दिखाया हुआ है, तो ये बाण से हत्या किसकी कर रहे हैं?
हम्म।
इनके हिस्ट्री में भी, इनके काल्पनिक कथाओं में भी वो बाण हमारे काल्पनिक शंभुक को ही मार रहे हैं।
तो ये कल्पना में भी हमें मारते हैं।
जी, और वास्तविकता में भी मार रहे हैं।
तो हाँ, वास्तविकता तो मार ही रहे हैं, वास्तविकता में तो हमको ये खत्म कर ही रहे हैं, लेकिन इनके कल्पनाओं में भी, इनके स्टोरीज में भी ये हमको ही मार रहे हैं।
बाबा साहब एक जगह कहते हैं कि हजारों सालों से तुम्हारी मुक्ति के लिए ना कृष्ण ना राम आए, लेकिन अब इस संविधान आने के बाद तुम्हारी सारी सुरक्षा ये संविधान करेगा।
जी।
लेकिन आज के दौर में ये देखा जा रहा है कि संविधान भी खतरे में जाता दिखाई दे रहा है और पॉलिटिकली हमारे सारे लोग जो संविधान को मानते हैं, लोकतंत्र को मानते हैं, वो इसे गंभीरता से नहीं ले रहे। इसको कितने गंभीरता से लेना चाहिए ऐसा आपको लगता है?
देखिए, संविधान की अगर आप बात कर रहे हो, बाबा साहब ने पूना के एक लॉयर्स एसोसिएशन में एक स्पीच दिया हुआ है और लॉयर्स एसोसिएशन के उस स्पीच में बाबा साहब यही कहते हैं कि अगर देश में लोकतंत्र को अगर मजबूत करना है तो विपक्ष को मजबूत रखना होगा।
हम्म। हम्म। जी।
आज पहली बार देश की ऐसी हालत है जहां पर डेमोक्रेसी विदाउट ऑपोजिशन दिखाई दे रही है। और जिस तरह से हम बातें कर रहे थे कि ऑपोजिशन आपस में ही एक दूसरे के पैर खींचने में लगा हुआ है, ऑपोजिशन एक दूसरे को ही अपोज कर रहा है।
हम्म, हम्म, हम्म। जी।
मायावती, ममता बनर्जी, अखिलेश यादव, उद्धव ठाकरे, या प्रकाश अंबेडकर, या शरद पवार, ये ऑपोजिशन में है, लेकिन ये आपस में ही लड़ रहे हैं।
हम्म।
और इसलिए नरेंद्र मोदी को या बीजेपी को या आरएसएस को किसी का भी डर नहीं रहा, क्योंकि ये आपस में ही लड़के मरने वाले हैं।
हम्म।
सीबीआई, ईडी इनके पीछे लगा दिया है, जो अगर गठबंधन में रहे तो उनके पीछे ये सब छोड़ के रखा हुआ है। तो ये पहली बार हम देश में देख रहे हैं कि आज लोकतंत्र ये विदाउट ऑपोजिशन, विदाउट विपक्ष में है और इसलिए ये लोकतंत्र अब लोकतंत्र रहा नहीं है, डेमोक्रेसी नहीं है, ये पूरी तरह से फैसिस्ट, फैसिज्म की ओर पूरा देश जा चुका है।
बुद्धिस्ट मॉन्यूमेंट्स जो है पूरे एशिया में फैले हुए हैं, उसके बारे में जिक्र करूंगा। साकेत नगरी जिसको अयोध्या कहा गया, फिर वहाँ पे जो बुद्ध विहार था उसको पूरा मिटा के अभी नया राम मंदिर बनाया गया। अभी ज्ञानवापी के बारे में चल रहा है, फिर उसके बाद मथुरा की बारी है।
ज्ञानव्यापी। हम्म। जी।
सिर्फ इंडिया की टेरिटरी में नहीं, ये एक सांस्कृतिक लड़ाई है, बड़ी लड़ाई है।
ऑब्वियसली।
सिर्फ इंडिया के हम म्यांमार में अंगुत्तर विटा नाम का बड़ा मोनुमेंट है बुद्धिस्टों का, वो कहा जा रहा है कि वो भी हिंदुओं का है, किसी हिंदू राजा ने बनाया था। ये जो सांस्कृतिक लड़ाई चारों तरफ से लड़ रही है आरएसएस, उसको रोकने के लिए क्या आपको लगता है कोई फोर्स होनी चाहिए?
देखिए, होनी तो चाहिए, ये हम सब लोगों की मानसिकता होती है, हम लोगों की मनोकामना होती है। इस देश की मूल लड़ाई ही कल्चर की है।
हम्म।
कल्चरल आइडेंटिटी के लिए ही आरएसएस जो ऑर्गेनाइजेशन बना है, इसका इसका मेन एम ही कल्चरल वॉर है। ये अपने ब्राह्मणिकल कल्चर में लोगों को ढालने की कोशिश कर रहे हैं। आज जैसे आज हम लोग देख रहे हैं कि 22 जनवरी को इनके मंदिर का उद्घाटन होता है और 26 जनवरी को देश के लोकतंत्र का आ, सबसे बड़ा त्योहार यहाँ पर हम लोग मनाते हैं, रिपब्लिक डे मनाते हैं।
जी। हम्म।
जो दृश्य हमने 22 जनवरी को देखा, क्या वही दृश्य हमको 26 जनवरी को दिखाई दिया?
बिल्कुल नहीं।
जबकि हमको अगर इस देश का लोकतंत्र मजबूत रखना है तो हर व्यक्ति में कॉन्स्टिट्यूशनल मॉरलिटी, संवैधानिक नैतिकता होनी चाहिए कि हमको संविधान सबसे प्यारा होना चाहिए, चाहे वो हिंदू हो, चाहे वो मुस्लिम हो, चाहे वो किसी भी धर्म का हो। अगर हमें हमारा धर्म बढ़ाने की अगर कोई आजादी देता है तो वो इस देश का संविधान देता है। तो इस देश के संविधान के लोकतंत्र का जश्न मनाने के लिए हिंदू को भी रास्ते पर उतरना चाहिए था, मुसलमान को भी रास्ते पे उतरना चाहिए था, लेकिन उस दिन लोकतंत्र को या रिपब्लिक डे को मनाने के लिए केवल एक सेक्ट के लोग या एक आ, समाज के लोग ही दिखाई देते हैं जो बाबा साहब के फॉलोअर्स हैं। बाकी 140 सीआर 140 करोड़ के बाकी के लोग को रिपब्लिक डे से कोई लेना देना नहीं है। तो ये आज जो चल रहा है ये केवल कल्चरल रिवॉल्यूशन चल रहा है और आरएसएस, बीजेपी बीजेपी कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं है, ये उनके कल्चरल एजेंडा को पूरे देश में कानूनी तौर पर लागू कर, कर रही है। वरना इस देश का प्रधानमंत्री जो धर्मनिरपेक्ष होना चाहिए तो वो ज्ञानव्यापी के कार्यक्रमों में क्यों नहीं जाता? वो बौद्धों के अंबेडकराइट्स बुद्धिस्टों के कार्यक्रमों में क्यों नहीं जाता? वो सिखों के कार्यक्रम में क्यों नहीं जाता? वो केवल एक ही धर्म के लोगों के मंदिरों के उद्घाटन कर रहा है, मंदिरों में जो उनको 11 दिन का व्रत दिया था वो कर रहा है। तो ये कहीं ना कहीं बीजेपी पॉलिटिकल एजेंडा पे नहीं, ये रिलीजियस एजेंडा आरएसएस का जो है उसके ऊपर काम कर रही है।
जो टारगेट था उनका कि इस राष्ट्र को हिंदू राष्ट्र घोषित करना चाहिए। हिंदू राष्ट्र तो एक सिर्फ फेस है, उसके पीछे तो पूरा मनुस्मृति वाला ब्राह्मण राष्ट्र है।
हम्म। यस यस
अभी रिसेंटली है कि कर्पूरी ठाकुर को भारत रत्न मिलता है, एक ओबीसी तबके को मैनेज करने की कोशिश होती है और आज की लेटेस्ट न्यूज़ है कि जिन्होंने रथ यात्रा निकाली, जिन्होंने बाबरी मस्जिद तो तोड़ने का षड्यंत्र किया, जिन पर राष्ट्रद्रोह है, जो लोकतांत्रिक देश, धर्मनिरपेक्ष देश को न मानते हुए धार्मिक देश बनाना चाहते हैं, जो हिंदू राष्ट्र बनाना चाहते हैं, ऐसे लाल कृष्ण आडवाणी को घोषणा की गई भारत रत्न की।
जी।
ये देश कहाँ जा रहा है?
जी जी। मैं तो कहता हूं उससे भी बड़ी उनकी उपाधि या उनका त्याग जो है वो अपनी सीट प्रधानमंत्री पद की जो 2014 से पहले दावेदार थे लाल कृष्ण आडवाणी बीजेपी की ओर से, आरएसएस की ओर से कि प्रधानमंत्री पद के लिए अपनी सीट उन्होंने नरेंद्र मोदी को दी।
बिल्कुल, बिल्कुल।
मेरे ख्याल से ये उनकी सबसे बड़ा त्याग होगा कि उन्होंने नरेंद्र मोदी को एक एज अ ओबीसी कैंडिडेट उन्होंने प्रेजेंट किया और अपनी सीट उन्होंने उनको दी।
ऑफर की।
तो मेरे ख्याल से ये पेबैक उनको कर रहे हैं आरएसएस कि इतना बड़ा आहुति तुमने हमारे लिए दिया। तो भारत रत्न मेरे ख्याल से अब इसको भारत रत्न नहीं ब्राह्मण रत्न कहना चाहिए, क्योंकि आज इस जो इतना बड़ा ऑनर है इसका महत्व इन लोगों ने कम कर दिया और इसलिए हम लोग बाबा साहब को भी कभी भारत रत्न नहीं कहते, हम विश्व रत्न कहते हैं।
जी।
तो कहीं ना कहीं आज ये सारे जो, क्योंकि पूरा देश इनके हाथ में है, ये Bharat Ratna is also for sale.
हम्म।
ये सेल चल रहा है, ये सेल में आज आ, उनके उनके लोगों को भारत रत्न देने का काम ये लोग भारत में कर रहे हैं।
तो इस तरह से भारत रत्न की गरिमा को कम करना, संसद की गरिमा को कम करना, भारत का प्रियम्बल उससे धर्मनिरपेक्षता निकालना और पंथ निरपेक्ष डालना, समाजवादी ये शब्द नहीं चाहिए ये कहना, इस तरह से जो सर्व सर्वोच्च पद है राष्ट्रपति का उसकी गरिमा को कम करना, चाहे संसद का उद्घाटन हो या किसी भी चीज का, राष्ट्रपति को न बुलाना, जो लोकतांत्रिक मूल्य थे, क्या आपको लगता है इन सारे लोकतांत्रिक मूल्यों को धीरे धीरे बीजेपी दरकिनार कर रही है?
यस, हाँ, नहीं नहीं, धीरे धीरे क्यों कर रही है? वो तो ओपनली इसका एजेंडा उनका उनके मैनिफेस्टो पे है। आरएसएस का जन्म ही इसके लिए हुआ है। RSS was the organisation which was banned. इस देश में आरएसएस के ऊपर बैन लाया गया था। क्यों? क्योंकि वो संविधान को बनाने में अड़चन निर्माण कर रही थी। 1946 में जब संविधान का कामकाज शुरू हुआ 9 दिसंबर से, तब आरएसएस के लोग संविधान सभा के जो बैठक ही हुआ करती थी इसको तहस महस कर रही थी, इनको काम करने नहीं दे रही थी। और इसी वजह से आरएसएस के ऊपर ये बैन लाया गया क्योंकि ये संविधान बनाने में दिक्कतें तैयार कर रही है। आज उसी उसी ऑर्गेनाइजेशन की एक पॉलिटिकल पार्टी पावर में आती है तो सबसे पहला उनका काम ये होगा कि संविधान को खत्म करना। तो ये ओपन फैक्ट है, वो धीरे धीरे या चुपके चुपके नहीं कर रही है। कभी कभी हम सोच देखते हैं तो कहीं ना कहीं कांग्रेस छुप छुप के कर रही थी, लेकिन बीजेपी ओपनली कर रही है।
हम्म। हम्म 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 हम्म।
बीजेपी ओपनली कहती है कि हम कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ हैं, हम लोकतंत्र के खिलाफ हैं, ना हम लोकतंत्र को मानते हैं ना कॉन्स्टिट्यूशन को मानते हैं। ये उनकी नींव है, ये लोगों को समझना चाहिए।
2024 का इलेक्शन दरवाजे पर खड़ा है, दस्तक दे रहा है। जैसे आपने कहा कि अपोजिशन अपने आप में लड़ रहा है, इंडिया नाम से गठबंधन बन रहा था, लेकिन वो बनेगा नहीं बनेगा उसका कोई पर्याय भी कोई आएगा इसका भी अभी कोई चांस नहीं। महाराष्ट्र में वहाँ विकास आघाड़ी बन रही है, टूट रही है, सारी चीज़ें, लेकिन ये इलेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। आप हमारे दर्शकों को इस इलेक्शन के मद्देनज़र क्या सूचनाएं, क्या आह्वान करना चाहेंगे?
देखिए, इन पॉलिटिकल पार्टीज का क्या होगा मुझे पता नहीं, जो ऑपोजिशन में है, जो मोदी से लड़ने के लिए इकट्ठा होने की कोशिश कर रहे हैं।
जी।
लेकिन मैं एज अ वोटर, वोटर से हमेशा ये अपील करूंगा, इन लोगों का क्या तय होता है हमें पता नहीं, लेकिन जहां पर भी वोट करने जाओ, जिस भी कॉन्स्टिट्यूंसी में हो, उस कॉन्स्टिट्यूंसी में अपने आप को यह सवाल करो कि हमारे कॉन्स्टिट्यूंसी में बीजेपी को हराने की ताकत कौन सा कैंडिडेट रखता है, regardless of their parties, regardless of their caste and religion.
कौन सा कैंडिडेट
कोई एक अपक्ष भी, इंडिपेंडेंट कैंडिडेट भी अगर प्रामाणिक है और वो बीजेपी को हराने की ताकत रखता है तो हमें उसको मदद करनी होगी, उसके बटन्स दबाने होंगे, उसके साथ खड़ा रहना होगा। इन पार्टियों का क्या होने वाला है मुझे पता नहीं है। INDIA गठबंधन में तो ना तो बहन जी है, ना तो प्रकाश जी है, कोई नहीं है। तो हमारा रिप्रेजेंटेशन इंडिया में वैसे भी जीरो है। बाकी महा महाराष्ट्र का महाविकास आघाड़ी में भी क्या होने वाला है पता नहीं है।
कुछ पता नहीं।
तो कहीं ना कहीं हम लोगों को अब जनता को, भारत के देश के वोटर्स को यह तय करना होगा और आने वाले समय में बीजेपी को हर हर सीट्स पे हम लोगों को हराना होगा और जो कोई भी कैंडिडेट बीजेपी को हराने की ताकत रखता है, हमको उसके साथ खड़ा होना होगा।
बिल्कुल। जो राजरत्न जी कह रहे हैं कि इस इलेक्शन में कौन से जाति का है, कौन से धर्म का है, किस समाज से है, ये न देखते हुए अगर वो बीजेपी को हराता है तो उसे हमें मदद करनी चाहिए। एक बड़ा संदेश है लोकतंत्र को बचाने के लिए, संविधान को बचाने के लिए। राजरत्न जी, आपने अपना बहुमूल्य वक्त दिया, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you, thank you, thank you.
आप देख रहे हैं AWAAZ INDIA TV.
धन्यवाद।